नमस्कार, क्यापिटल टीवी देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ पूजा स्वतंत्रता दिवस के अफसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी ने लाल किले पर तिरंगा फैर आया द्वजा रोखन के बाद लाल किले की प्राक्चीट से पियम मोधी ने मनपूर का जिक्र करती हुए कहा पिछले दिनों में मनपूर में हिंसा का दौर चला, मा बेटियों के समान से खिलवार हुआ लेकिन आज वहां स्थिती सामान हो रही है, शान्ती लोट रही है, केंद्र और राजसरकार शान्ती बहाली के लिए काम कर रही है देश मनपूर के लोगों के साथ है, पर सवाल ये है कि क्या मनपूर के लोग पियम मोधी के साथ है और आज इसी सवाल को समझेंगे, क्योंकि सवाल का जवाब वो शक्स दे सकता है, जो मनपूर का हो, मनपूर की ताजा हालात को अपने आखों से देखा हो आज मेरे साथ मनपूर के रहने वाले सीनियर जनरलिस्ट एस विजेन जी मौजूद है विजेन जी बहुत स्वागत है आपका, पियम मोधी ने मनपूर का जिक्र किया कल और उन्होंने कहा कि अब वहाँ से शांती की खबरे आ रही है और पुरा देश मनपूर के साथ है पर मेरा आप से ये सवाल है कि क्या मनपूर की जनता पियम मोधी के साथ है जी मैं सबसे पहले दर्शकों को स्वतनत्रता दिवस की हारदिक सुलकामनाय सभी को और पहली बात तो यह है कि आज नरेंद्र मोधी जी ने देश को संबोधित करते हुए कहा कि मनिपूर कुरे देश के साथ है देश के साथ खड़े है ये बहुत बड़ी बात है और वहां की जनता पहली बात तो यह है कि वहां की जनता बीजेपी सरकार पर या नरेंद्र मोधी पर भरोसा करते हैं तभी तो सत्ता में दुबारा आये हैं मतलब राज्य सरकार में और दूसरी बात कि इस समय जो आरोप प्रत्यारों को दोर भी बहुत चला है और आरोप प्रत्यारों तो होता रहेगा जिस तरीके से जो मनिपुर हिंसा को बीजेपी सरकार ने इतना स्मूड तरीके से जो हैंडल किया ये बहुत बरी बात है लेकिन बीपक्स ने बार-बार मनेपुर के नाम पर बहुत राजने तो यह बहुत कोशिस करते रहें कि भासपा मतलब खास करके प्राइम मिनिस्टर कुछ नहीं बोल रहें इस मामले में बहुत कुछ कोशिस किया प्रोपेगंदा फैलाने की लेकिन मैं एक बात और जोड़ना चाहता हूं कि विपक्ष ने क करता है और विपक्ष पार्टियों को यह याद रहना चाहिए कि इरोम शर्मिला कम से कम 10 साल उन्होंने बुगहरताल किया था इस आर्मी मतलब मनिपूर में जो आर्मी लगाते हैं अफसपाल एक जो लगाते हैं उसको हटवाने के लिए वो 10 साल बुगहरताल करती रही ले कि जो बिपक्ष पार्टियां चाहती है कि वहां पर आर्मी और लगाये जाए और वहां पर शांती के नाम पर फिर और कुछ बहुत कुछ घटना है और हो सकती थी लेकिन उन्होंने मतलब भासपा सरकार ने इसको जिस तरीके से जो इतना स्पस्ट और मतलब इतना स्मूर् और ओवेक्स के रिजिम में एक बात में उधारन देना चाहता हूं कि वहां पर नेशनल हईवे जो जो इंफाल जो आती है नेश्फाल आईव. वहां पर थे नियूर्ग हैवे बन होने कि वज़य से कम से कम 50 दिन, वहां ब्लोकेट कि वज़य से सामान का मतलब दाम इतना वो हो गया था लपी जी का दाम हजार मतलब हजार पंदर सोग तक पहुंच गया थे और पेट्रोल की कीमत और बहुत सारे दिकत्तों का सामना करना पड़ा था लेकिन इस समय क्या हुआ अभी जो वायलेंस के दौरान बासपा सरकार की कोशिस की वज़े से सेंट्रल गवर्मेंट की कोशिस की वज़े से वहां पर थो खंचांग नाम के एक मतलब रेल वे स्टेशन यह अभी फिलाल मतलब तमेंगलों डिस्ट्रिक्स में वह स्थिद है यह स्टेशन वहां तक मैं रेल्वे का लाइन अभी पहुंच चुका है तो वहां पर दस वो तो कुक्कियों ने उसको ब्लोकेट करके रखा तो जाने नहीं दिया सारे खाने पीने के सामान दाम बहुत आसमान शूर रहे थे लेकिन वो बीजेपी गौमेन ने वहाँ पे न तो वहाँ पे प्रचार किया ना कुछ शोर सरावा किये वगेर रेल्वे के थ्रू वहाँ पे खौंचांग जो रेल्वे स्टेशन है वहां तक खाने पीने का सामान पहुंचाया और जो सामान की जो कीमत बहुत भाग रहे थे उसको कंट्रोल करने के कोशिस किया इस तरीके से और भी है जो वहां पे रिलिफ केम पे माल लेते हैं कि जितना जो विक्टिम्स लोग है चाहे कुकी की तरब से और चाहे मीटे की तरब से रिलिफ केम पे मैंने तो बहुत सारी जगों पे भी जा करके देखा था पिछले कुछ दिन पहले मैं जब गए थे मुईरांग और विश्नुपूर से लेकर के इधर नीचे मतलब शुगनू और उस साइट में मैं जब गया था तो रिलिफ केम के स्थिती भी मैंने देखा कि बहुत लोगों को खूश है वहां पे रिलिफ केम पे रहते हुए कि उतना मतलब दिकत्तों का सामना नहीं करते है यह है कि उनके मन में एक निचिंता की भावना तो जरूर रहती है कि उनके घर जल चुके हैं यह लेकिन फिर भी वहां पे रिलिफ केम की बेवस्ता अच्छी है सरकार उन विक्तिम्स लोगों को मतलब उनकी जिसके घर परिवार जला क्या आप रिलिफ केम्प में गया थे जी बिल्कुल गया था और अभी हाल में वहां के जो बीजेपी सरकार ने जितना जो रह रह रहे हैं वो लोग स्कूल या कोलेजों में जो लोग रहते हैं उनके लिए एक बेवस्ता और कि वहां पर मकान बना रहे हैं उस मकान पर उन लोग को फिर सिफ्ट करने की बात चल कर रहे हैं बहुत ज़ली अधीकतर मतलब hard में एकड़ार कितनी मदद कर रही है क्यां जो बाते कह रहे हैं उस بातों में सच्चा Yblock है वाकई सरकार क्या मनिपूर में काम कर रही है जी बिल्कुल मैं एक चीज़ कहना चाहता हूं कि नेशनल मीदिया में और पूरे यहां पे दिल्ली में खास करके वहां के सिविल सोसाइटी और स्टुडेंस और इतने लोगों ने जंतर मंतर पे और टीवी मेडिया प्लेटफ मनिपूर में जो हिंसा हुआ है वह एक दबाने के कोशिश किया कि और व्ल multiples ल Ó उनको दबाने की कोशिश हमें यह वह हुआ अब प्रॉपर अलब यह उनल शाहरे अब पिडिवायम यह वहीं बाद रखी वहां की जो मैनमार से जो इलिगेंट माइगरेंस जो घुच के आ रहे हैं और मिलिटेंस लोग किस तरीके से काम कर रहे हैं नार्को तेरोरिजम पर जो लोग उन लोगों के पोपी कल्टिवेशन से जो पैसे आते हैं और बहुत सारे चीजें मतलब हो मिनिस्टर ने बहुत साफ रख दिया यह एक तरह से बहुत अच्छा काम किया मतलब हो मिनिस्टर ने इतना साफ बता दिया कि सई चीज वहां पर हो क्या रहा है कम से कम पुरे देश के सामने रखा यह बहुत अच्छा किया और एक बात और जोड़ना चाहता हूं कि वहां पर हो मिनिस जो मनिपूर में ऑपरेट करता है तो वहां से मियनमार से जो कुकी मिलिटेंस भूश के आये हैं जैसे कि अमिच्छा जी ने भी मतलब पार्लामेंट पे कहा इसका एक उदारन में कहना चाहता हूं कि वहां पे मनिपूर के एक कुकी टेरिस्ट और्गनाइशन का नाम है जोमी रिबॉलुस्टनरी आर्मी जेट आर ए नाम से जाना जाता है वहां कि जो मतलब चेर्मेन जो है मतलब सबसे हैड जो है वो उनका नाम है थांगलियान पाव गुईते तो यह आदमी मयनमार के एंपी थे पहले 1995 पे यह है इसका है तो जिस्त यह हो मिनिस्ट्री की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी करके बताया है कि यह आदमी इलिगली घूश के आये और मनिपूर में एक टेरिस्ट और्गनाइशन को मतलब वो अपरेट कर रहा है तो यह मैं नहीं कह रहा हूं कि इस तरीके के सच्चा ही ज जान दिये वहां की ग्राउंड रिपोर्ट जो बताई उस बात में पूरी की पूरी सच्चा है और इस से वहां की जो मैं जो गूड है कुकी जो आई-टी-एल-फ बोलते हैं मतलब एक संगठन है कुकी जो और्गनाइजर है वो उसकी तुरू जितने जो प्रोटेस रेली क करना है सब कुछ वह हैंडल कर रहा है फिलहाल तो वह आई-टी-एल-फ के लोग इतने नराज हुए हो मिनिस्ट्री के बाद पर और मनिपूर के जो कुकी एमेलेस है दस कुकी एमेलेस है वह इतना नराज हुए वह खुड मेमोरेंडम दे के कि प्राइम मिनिस्टर से कह रह के प्यम मोदी के साथ मनिपूर की पूरी जनता है मेरा आखरी सवाल आपसे एक है जिस तरह से मनिपूर से एक वीडियो आया उस वीडियो को लेकर जमकर राजनिती हुई पर उस वीडियो के अलावा भी बहुत कुछ सचाई है जो जनता तक नहीं पहुँची है क्या जान जोड़ना चाहता हूं कि अभी जो हिंसा हो रहा है यह एक इस पे ड्रक एंगल बहुत बड़े पैमाने पर ड्रक एंगल है जो मीडिया में और भी बहुत सारी बातें जो नेरेशन चलते कि नार्को तेरोरिजम की बात चलती है यह बिलकुल सच्चा है वहां पे पॉपी कल कोई फैंसिंग नहीं हुआ है खुला बॉर्डर है तो अभी पिछले 2022 में बीजेपी के सरकार आने के बाद 10 किलोमीटर का फैंसिंग करना शुरू कर दिया अभी साथ किलोमीटर और वह काम चल रहा है बाकी का सर्वे चल रहा है जैसे हो मिनिस्टर शाप में भी संसर में ब पैसा जाता है वहां की मुख्या पर उनको मतलब टेक्स के तोर पर देते हैं और पॉपी कल्तिवेशन से इन लोग के पास इतना पैसा आ गया कि वह सोफिस्टिकेट विपन खरिल देते हैं और एक बहुत बड़ा मतलब टाकत वह खड़ा कर दिया और वहां पर हमला अभी जो चल रहा है इस पर उसका इस्टिमाल भी कर रहा है लेकिन में बाद यह है कि नार्को टेरिस्ट की बाद जो चलती है यह बिल्कुल सचा है इस पर बहुत मतलब इसके बिरोड में जो कोशिस किया मतलब उन्होंने एक अभियान भी चलाया था और पोपी कल्टिवेशन के खिलाब अभियान चलाया था यह सब चीजों से कुकियों के बीच में इतना नफरत मतलब मीतई कमूनिटी के उपर या पर इतना नफरत पैदा हो गया कि वह कॉंग्रेस के रेजिम में इतना जो गंदगी फैला कर रखा हुआ है वो सीएम बिरेंसिंग ने जब साफ करना शुरू किया तो लोग कॉंग्रेस पार्टी नहीं मैंतलब समुदाई के खिलाब समर्तन जुटाने की कोशिश किया बिल्कुल बिल्कुल कोशिस खुब किया ह है लेकिन अभी तो और भी बहुत सारी चीजें साफ होती जा रही है और आने वाले दिनों में और भी साफ होगा चलिए एक मेरा आखरी सवाल और है आपसे आप मनिपूर से आते हैं आपने आखों देखी हिंसा वहां पे देखी है जिस तरह से पीम मोदी ने कहा कि अब वह जो देश को बताया था बिल्कुल सही बाद है एक सप्ता के करीब हो गया ज्यादा उससे अभी तक हिंसा की ख़बर नहीं आ रही और महुल दिरे-दिरे मतलब कंट्रोल में आ रहा है और स्तिती सांती की तरफ बढ़ रहे हैं और इस पे सब लोग दोनों मतलब पूरे समझाने के लिए मतलब पीम मोधी के साथ मनेपूर की जनता है बहुत बहुत धन्यवाद विजेन जी तो मनेपूर के नाम पर विपक्ष बस राजनिती कर रहा है ये वाकई शर्ब की बात है मनेपूर में आखिर हिंसा क्यों हो रही है कौन हिंसा बढ़का रहा है किसकी करने की कोशिश की जा रही है इसे जानना बेहत जरूरी है और सच्चा है ये है कि कॉंग्रोस पार्टी ने में तई समुदाय को बद्लाम किया सिर्फ एक वीडियो के नाम पर राजनिती की कूकि समुदाय को लेकर समर्थन जुटाने की कोशिश भी की दोनों पक्षों की बाद जन्ता के साबने नहीं आई है और मनपुर के नाम पर सिर्फ और सिर्फ राजनिती की जा रही है आप अपनी राय कॉमेंट करके जरू लिखें देखते रहे क्यापिटल टीवी नमस्क्रार